हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू क्लाइंट सॉलोटक यूट्यूब चैनल लास्ट वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से आप पीडिएफ को और चैनल चार्ट जो है फ्रेंड्स होता क्या है अगर हम इसको नॉर्मल तरीके से देखे तो और जिसके जरिए हम जो अपना विजनिस है जो हमारी क्रिया है कोई है कोई भी वर्क है कोई भी एक प्रोजेक्ट है उसको हमने systematical तरीके से manage करना है उसको हमने उसमें roles define करने है responsibilities define करनी है और business की detailing के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और mainly it's a visual representation of your organization अगर हम इसको organizational chart कहते हैं तो it's a visual representation of our organization so friends इसमें मैं include किया है कि किस तरह से YouTube content creator जो है वो अपना जो channels है जो बड़े business बड़े channel है किस तरह से अपना जो business है उसको कैसे manage करते हैं और कैसे आप भी इस तरह का चीज़े आप कर सकते हैं business process और system बनाने की अपने benefit है इससे आपकी समय की बचत होती है और जल्दी काम होता ह है और अधिक काम आप कर सकते हैं visual representation मैंने आपको दिखाया clarity of roles and responsibility for example ये YouTube content creator का जो एक organizational chart बनाया है for example के लिए आपको पता है कि आपका जो video editor जो department है या video editor जो person है वो कौन से department में है ठीक है और एक दूसरे को पूरे departments का पता है कि कौन सा किसका role है अगर मुझे बड़े label पर य कि कौन सा कितना department काम कर रहा है कितने organization उसमें जो structure कितना है बड़ा है organization का तो वह हम organizational chart से समझ सकते हैं और हर एक organization के अंदर ये chart होते हैं बनाया जाते हैं इसलिए ये जो video है MBA students के लिए business owners के लिए और जो beginners है Microsoft word सीख रहे हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है और जान सकते हैं कि किस तरह से organizational chart बनाया जाता है hierarchy reporting के लिए इसका benefit रहता है कि मालनों इन्होंने अगर reporting करनी है तो वो इधर reporting करेंगे content creation production जो head होंगे उनको reporting करेंगे और फिर या वो यहां से direct इधर reporting करेंगे ये example में दे रहा हूँ इसी प्रकार से दूसरे example में हमने बताया है जैसे government of India है इसमें हमने example के लिए बनाया है हमें नहीं मालूम कि इसी तरह से structure है but for example हमने यहां PMO जो हमारा center head है यह जो हम यह कह सकते हैं कि जो prime minister of India है जो उनके अंडर जो यह departments जितने भी departments है पूरी country उनके अंडर आती है and along with them supreme court है election commission है these are the some हम इनको यह कह सकते हैं कि यह भी साथ में खड़े हैं बराबरी बे लेकिन mainly because the powers of PM is higher so एक example के लिए बनाया है कि आप किस तरह से हम किस तरह से उसको check कर सकते हैं किस तरह से आप देख सकते हैं students के लिए जो exams की तियारी कर रहे हैं कोई एक स्ट्रक्चल तरीका है यह डाटा को मैनेज करने का information को तो स्ट्रक्चल रे से एक स्ट्रक्चर आपके पास बना होगा अगर आप exam की तियारी कर रहे हैं तो आप एक आसा चार्ट्स आप बना सकते हैं books में आपने ऐसा देखा होगा तो यह सारे benefits रहते हैं charts के and as a business अगर हम देखे तो हम पूरा इसमें planning कर सकते हैं कि किस तरह से हमने कब कौन सी department में हमने कौन सा person hire करना है ठीक है कहां पर हमें ज़्यादा resources देने है कहां पर हमें camera के ज़रुत है कहां पर हमें ज़्यादा content देना है किस को person को हमें ज़्याद transparency होती है कि हमें पता है कि आप जो पूरा जो department है अगर मालों ये sticker या एक print out भी आप लगाते हैं organization के भार तो आपको पता है कि हमारे जो company है जिसमें मैं काम कर रहा है उसमें कौन कौन से department है कहां पर मुझे क्या चीज मिलेगा कहां से मुझे किस चीज का support मिलेगा और पूर चाहिने के लिए बनाने का जो तरीका है इसमें हमें मैंने जो examples दिये हैं वह इस तरह से आप यह बना सकते हैं ठीक है माले जी वीडियो creation process है तो आप process बना सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना होगा आपके computer में अगर Microsoft Word उपलब्ध है और installed है तो आप क्या करेंगे कि हमे चार्ट लेना है यह organizational chart बनाना है तो हमें smart art में जाना है insert में यह मैं आपको देखिए new menu में उसमें बताता हूं एक blank document में so आपके लिए easy हो जाए insert में जाना है smart art पे click करने के बाद आपके पास जो है यह बहुत सारी options आएगी जैसे हमने hire की इस पे जाना है और यह हमने select कर जाना है इस तरह से select करके आपके पास यह sheet आएगी उसमें bivin type के layout आएंगे जो आप उपर से देख सकते हैं इन layout का use करके आप पूरा chart बना सकते हैं यहां से इसके colors है यह सारे colors आप change कर सकते हैं text जहां कहा है तो वहां पर आपने text लिखना है माली जी आप यहां CEO लिखते हैं यहां आप assistant लिखते हैं ठीक है जो भी आपका department है पहले उनको paper में note कर लेजिए फिर उसके बाद आप उसको तयार करिए यहां पर आप HR head आप ले सकते हैं ओके यहां marketing head आप ले सकते हैं अगर यह माली जीए digital marketing agency है या kind of that और जो भी आपके department है यह आपका development का department है ओके CFO आप उसमें add कर सकते हैं right click करना shape के उपर और फिर आपको right side पे जाके यहां option आजाएगी add shape before और after हमने after चाहिए तो यहां पर आप CFO add कर सकते हैं फिर यह आपके जो बड़े high level पे है marketing head के बाद हमने इसमें माली जी और अगर department add करने है तो हमने add shape below करना है अगला जो department है माली जी आपको यहां करना है marketing head होगा ना अब हमने करना है इसमें marketing के भी बहुत से type है एक होगा digital marketing के head और एक हो रख सकते हम traditional marketing के लिए जो system होता है जो offline या printable marketing बट आप इसको marketing में ही रखे तो that's better so हमने इसको लेना है इस तरह से की हमने ले लिया SEO head और दूसरा हमने advertising ad ल लिए या इनको आप manager कहिए या आपकी direct team है ठीक है या project manager जैसे अगर आप development का है तो उसमें आपको project leader project head फिर उसके अंदर team फिर हर project wise आप उसको divide कर सकते हैं यह assistant है जो इन्होंने guideline दी यह assistant जो है इनको आगे go through करेगा और इन यह जो चारह जो department और इन परसन से बात करेंगे और देन वो CEO से communicate करेंगे तो एक example में दे रहा हूं हर organization का अपना system होता है structure होता है इसी तरह से process अगर बनाना है तो process जैसे YouTube का बनाना है या किसी भी study का बनाना है for example students के लिए देख़ए example देता हूं यहां पर यह हमने एक example मैंने add कर दिया simple सा example आपने लेना है smart art पे ले लिया for example यहां पर आपने example के लिए कि पहले math आपने study किया ठीके math के बाद आप यह करने का जुरूरी नहीं है आप mind में भी clarity रख सकते हैं लेकिन because आज की rate में information आपके बाद आपके पास बहुत जादा है यहां आपने gk का कर दिया और इधर आपने computer का कर दिया यह तीन subject है इनको आप इस तरह से आप study करते हैं ठीके और इसी तरह से process के लिए आप और भी process के example हम बना सकते हैं जैसे अगर हमने video creation का ही बनाना है या तो मैंने आपको example दिखाईए हम कोई और भी बना सकते हैं यह भी हम तियार कर सकते हैं कि हमने किस इस तरह से इसको one by one rotate करना है इसका पहले भी video बना चुका हूं यह थोड़ा मैंने और detail में आपको बताया इसमें कुछ एक concepts clear कियें जिससे आपको काफी benefit रहेगा यह इस तरह से आप इसको किसी भी level पे ले जा सकते हैं जो भी आपका creativity है इन organizational charts को आप यूज कर सकते हैं औ लेकिन अगर आपके Microsoft Word अगर computer में इंस्टॉल है तो आप बना सकते हैं for example video creation process बनाया है हमने इस video creation process जो हमने smart data से बनाया है इसमें बहुत से layout जिनका आप यूज कर सकते हैं इनको change कर सकते हैं जैसे अच्छा लगे colors आप add कर सकते हैं और इसमें अगर बदलाव करने हैं वह आप कर सकते हैं को यहां पर आपने कोई और नई line एड करनी है तो वह भी आप add कर सकते हैं इससे benefit रहेगा कि आपका जो communication है जो detailing है और जो एक representation है आपको हर एक department का जो अपने जो process से video को create करने का उसको बनाने का एक आपको system रहेगा आपके पास chart बना होगा आप उसको print out करेंगे control P आपने press करना है अगर आपने print करना है या print option पर भी जा सकते हैं और फिर जो copy आपको निकालने यह वह आप करें अगर आपको इस तरह horizontal यह निकालना है तो उसके लिए layout में जाके इसको orientation जो है इसका portrait या landscape यह दोनों देखें अगर आपको vertically निकालना है तो आपने यह portrait र आपको अलग-लग section दिखाने है creation के process के तो आप इसको right यह landscape ले सकते हैं अगर portrait लेना है तो portrait में वर्टिकल ले सकते हैं तो आपको पता रहेगा कि सबसे पहला यह step है second step यह third step यह fourth यह fifth यह sixth है सो कोई नया person है कोई individual है या कोई learner है या जो manager है या कोई भी सो उन्होंने अगर उनको एक structural तरिके से information को manage करना या data को manage करना है जो उनके department का है या अपने department के जो organization के जो main आप उनको यह कह लेजिए कि जो pillar department से अगर हमने उनका detailing रखना है कि मुझे कहां पे कौन सा concept कौन से department मिलेगा या मुझे कौन से किस बंदे से बात करनी है वो एक structure को देखके हम उसको जल्दी कर पाएंगे और अगर हमने पूरी organization को manage करना है we can do that उसके accordingly वो तो यह है कि आपके पास अगर इनकी जूरता पड़ती है बड़ी companies में जहां पर 5-10 या 20-50 हजारों के हिसाब से जहा रहे हैं या Microsoft Word understand कर रहे हैं उनके लिए जुरूरी है कि वो इसकी practice करें क्योंकि कल दिन को जब भी उनको इस तरह का job मिलेगा कहीं पर तो कहीं न कहीं उनको इस तरह के चार्ट बनाने के लिए आ सकते हैं और उनको यह जुरूरी रहेगा और अगर कोई business owner है तो वो Microsoft Word का benefit ल क्या है Microsoft Word के आप क्या create कर सकते हैं students कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं education में इसका क्या use है वो सारे article आप चेक करें और आपको पूर आइडिया हो जाएगा उसके बाद कि हम इसको कैसे हम beneficially बना सकते हैं so this is about organizational chart कि यह होता क्या है कैसे इसका benefits है और कैसे आप इसको बना सकते हैं I hope you understand and you like the video and share with your friends thank you very much